बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम डिस्कस करेंगे Calculus 3। हमारे पास उसका Lecture no 1 है। हमारे चैनल का नाम है Asif Mahmood, Asif Mahmood Ap। आप हमारे चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करें। हमारा जो आज का मेन टॉपिक है वो है Three Dimensional Coordinates. पहला हम डिस्कस करेंगे Rectangular Coordinates. देखें जो हमारे पास एक्स वाई जेड में हम लिखते हैं उसको हम कहते हैं Rectangular Coordinates, या हम इसको बोलते हैं कार्टेशियन Coordinates। कार्टेशियन Coordinates हम आज कोऑर्डिनेट्स को डिस्कस करेंगे थ्री डिमेंशन में। ये हमारे पास एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस और Z axis, X axis, Y axis और जेड एक्सिस। देखें थ्री डिमेंशन का मतलब है कि हमारे पास जो कोऑर्डिनेट होंगे X Y Z belong to R three. R three का मतलब है थ्री डिमेंशन। जो हमारे पास एक्स है इसको हम बोलते हैं एक्स कोऑर्डिनेट, और जो आर्डर पेयर का सेकंड एलिमेंट है इसको हम बोलते हैं वाई कोऑर्डिनेट्स, और जो हमारे पास इसका कोऑर्डिनेट थर्ड कोऑर्डिनेट है इसको हम बोलते हैं जेड कोऑर्डिनेट्स। तो आप देखें हमारे पास X axis, Y axis, Z axis, ये हमारे पास जो है एक्स वाई प्लेन कहलाती है, एक्स वाई प्लेन, और ये हमारे पास वाई जेड प्लेन कहलाएगी, और ये हमारे पास एक्स जेड प्लेन कहलाती है। क्लियर कर लें कंसेप्ट अपना कि एक्स एक्सिस पे आपने पढ़ा हुआ था, एक्स एक्सिस पे वाई और जेड की वैल्यू क्या होती है, ज़ीरो। इसी तरह वाई एक्सिस पे देखिए, जब वाई एक्सिस की बात करते हैं वाई एक्सिस को छोड़ के एक्स और जेड दोनों कोऑर्डिनेट की वैल्यू क्या होगी, ज़ीरो। इसी तरह जेड एक्सिस पे एक्स कोऑर्डिनेट ज़ीरो और वाई कोऑर्डिनेट ज़ीरो। इसका मतलब ये हमारे पास एक्स एक्सिस है, एक्स एक्सिस पे वाई और जेड की वैल्यू ज़ीरो। जब आप लिखते हैं ये जो ब्रैकेट कहलाती है इसमें जो हम लिखते हैं उसको कहते हैं आर्डर्ड पेयर्स। आर्डर पेयर्स का जो फर्स्ट एलिमेंट है वो X coordinate, second Y coordinate और थर्ड जेड कोऑर्डिनेट। इसका मतलब कि हमारे पास एक्स एक्सिस पे वाई और जेड की वैल्यू क्या होती है, ज़ीरो। इसी तरह वाई एक्सिस पे <coughs> वाई एक्सिस पे एक्स और जेड की वैल्यू क्या होगी, ज़ीरो। इसी तरह जेड एक्सिस पे एक्स और वाई की वैल्यू ज़ीरो। तो क्लियर कर लें, एक्स एक्सिस पे फिर हमारे पास वाई और जेड की वैल्यू ज़ीरो होगी। इसी तरह वाई एक्सिस पे हमारे पास एक्स और जेड की वैल्यू ज़ीरो होगी और जेड एक्सिस पे एक्स और वाई की वैल्यू ज़ीरो होगी। नेक्स्ट हमारे पास ये देखें, ये हमारे पास एक्स वाई प्लेन है, एक्स वाई प्लेन पे जेड की वैल्यू ज़ीरो होगी और ये हमारे पास वाई जेड प्लेन है, वाई जेड प्लेन पे एक्स की वैल्यू ज़ीरो। ये हमारे पास एक्स जेड प्लेन है, एक्स जेड प्लेन पे वाई की वैल्यू ज़ीरो। लिख लें इसको, एक्स वाई प्लेन पे हमारे पास जेड की वैल्यू ज़ीरो होगी। देखिए इसमें कौन सा कोऑर्डिनेट मिसिंग है, जेड, तो जेड की वैल्यू ज़ीरो और एक्स जेड प्लेन पे हमारे पास वाई की वैल्यू ज़ीरो होगी और वाई जेड प्लेन पे हमारे पास जो इक्वेशन होगी x is equal to क्या होगा, ज़ीरो। तो नेक्स्ट हमारे पास है जिसका वही मैंने लिखा हुआ है कि एक्स वाई प्लेन पे जेड की value zero, Y Z plane पे एक्स की वैल्यू ज़ीरो और एक्स जेड प्लेन पे वाई की वैल्यू ज़ीरो। नेक्स्ट थोड़ा सा कंसेप्ट क्लियर करें। आपने डिस्कस किया था सेकंड ईयर में standard equation, standard equation of a circle, और आपको क्लियर है कि सर्कल जो होता है वो टू डिमेंशन में होता है, जिसकी इक्वेशन लिखी थी आपने standard equation of circle x minus a का स्क्वायर प्लस वाई माइनस बी का square is equal to r square. यहाँ ए और बी सेंटर के कोऑर्डिनेट्स हैं, यानी सेंटर है, और आर हमारे पास क्या है, रेडियस। और यहाँ जो एक्स वाई हमारे पास पॉइंट्स हैं ये आर्बिट्रेरी पॉइंट है, आर्बिट्रेरी पॉइंट जो लाई करता है सर्कल पे। तो इसका मतलब हमारे पास जो स्टैंडर्ड इक्वेशन सर्कल है वो है x माइनस ए का square plus y minus b का square is equal to r square. तो हम एक्सरसाइज डिस्कस कर रहे हैं 12.1, थॉमस की Book है, उसका क्वेश्चन नंबर जो हमारे सिलेबस में है 1 से 12 है। तो स्टेटमेंट है give a geometrical description of the set of points in the space whose coordinates satisfied in the given pair of equations. देखिए हमें गिवन है x is equal to two, हमारे पास x की वैल्यू 2 है और y की वैल्यू क्या है 3। देखिए यहाँ z की वैल्यू क्या है 0। तो आपने पढ़ा था कि एक्स वाई प्लेन में z की वैल्यू क्या होती है 0। तो इसका मतलब हमारे पास जो कोऑर्डिनेट बनेगा, पहले हम x की वैल्यू लिखते हैं y और z। x की वैल्यू क्या है 2, y की वैल्यू क्या है 3 और z हमारे पास क्या है 0। इसका मतलब ये जो पॉइंट है कहाँ लाई करता है, एक्स वाई प्लेन में। या आप लिख सकते हैं, या तो आप लिख लें एक्स वाई प्लेन, या आप लिख सकते हैं parallel to parallel to z axis.
नेक्स्ट देखें, हमारे पास y की वैल्यू ज़ीरो और z की वैल्यू ज़ीरो। तो मैंने बताया था कि y और z की वैल्यू कब ज़ीरो होती है, जब अलोंग क्या हो, x एक्सिस। आपको पता है कि x एक्सिस पे एक्स एक्सिस पे y की वैल्यू भी ज़ीरो होती है और z की वैल्यू भी ज़ीरो। इसका मतलब हम ये पॉइंट कहाँ पे लाई करता है, on the x axis. Next हमारे पास x square plus y square is equal to four, z is equal to zero. तो नोट करें x square plus y square is equal to four. तो मैंने बताया था कि टू डिमेंशन में क्या होता है, सर्कल। तो देखिए ये सर्कल की सर्कल की इक्वेशन है, इसको मैं लिख सकता हूँ x माइनस ज़ीरो का स्क्वायर प्लस y माइनस ज़ीरो का स्क्वायर इज इक्वल टू फोर। तो इसको मज़ीद क्लियर कर सकते हैं, x माइनस ज़ीरो का स्क्वायर प्लस y माइनस ज़ीरो का स्क्वायर इज इक्वल टू टू का स्क्वायर। अगर आप देखें स्टैंडर्ड इक्वेशन ऑफ सर्कल वो क्या थी, x माइनस ए का स्क्वायर प्लस y माइनस बी का square is equal to r square. तो देखें a की वैल्यू क्या है ज़ीरो, b की वैल्यू ज़ीरो और रेडियस हमारे पास क्या है टू। इसका मतलब हमारे पास जो सेंटर है वो ज़ीरो ज़ीरो है, जो रेडियस है वो क्या है टू। इसका मतलब ये हमारे पास इक्वेशन ऑफ सर्कल है कहाँ पे, एक्स वाई प्लेन पे। देखें कौन सा वेरिएबल यूज़ हो रहा है, एक्स वाई। तो इसका मतलब हमारे पास the circle x y plane. Next देखें हमारे पास इक्वेशन है x square plus y square plus z square is equal to one, x is equal to zero. देखें हमारे पास x square plus y square plus z square is equal to one. देखिए हमारे पास x की वैल्यू क्या है ज़ीरो, x को यहाँ ज़ीरो रिप्लेस कर दें। जब ज़ीरो पुट करेंगे तो क्या बचेगा, y square plus z square is equal to one. तो देखिए ये हमारे पास क्या है, इक्वेशन ऑफ सर्कल। मैंने बताया था कि टू डिमेंशन में हमेशा इक्वेशन ऑफ सर्कल होती है, लेकिन ये सर्कल कहाँ लाई करता है, सर्कल कौन दो वेरिएबल में है, वाई जेड। तो इसका मतलब हमारे पास इक्वेशन ऑफ सर्कल है किस प्लेन पे, वाई जेड प्लेन पे, क्योंकि यहाँ वेरिएबल वाई और जेड है, तो कहाँ लाई करता है, वाई जेड प्लेन पे। आप क्लियर भी कर सकते हैं x square plus sorry y square plus z square is equal to one, जिसको मैं लिख सकता हूँ वाई माइनस ज़ीरो का स्क्वायर प्लस जेड माइनस ज़ीरो का स्क्वायर इज इक्वल टू वन। देखें ये कंपेयर करें, ये इस इक्वेशन से रिलेट करते हैं, इसका मतलब ये हमारे पास इक्वेशन ऑफ सर्कल है, कहाँ लाई करती है, वाई जेड प्लेन पे। नेक्स्ट हमारे पास है x square plus y square plus z square is equal to twenty five, y is equal to four. देखिए इसको क्लियर कर लें, हमारे पास x square plus y square plus z square is equal to twenty five, ये वाला पार्ट है। अब देखें y की वैल्यू हमारे पास क्या है, y की value minus four, x square plus यहाँ y की वैल्यू माइनस फोर पुट करें, माइनस फोर का square plus z square is equal to twenty five, x square plus sixteen plus z square is equal to twenty five, इसको इधर माइनस कर दें, X square plus Z square twenty five minus sixteen, X square plus Z square is equal to nine, जिसको मैं लिख सकता हूँ एक्स माइनस ज़ीरो का स्क्वेयर, जेड स्क्वेयर को मैं लिख सकता हूँ जेड माइनस ज़ीरो का स्क्वेयर, नाइन को मैं लिख सकता हूँ थ्री का square, which is equation of circle lies in X Z plane. Circle कहाँ लाई करता है? एक्स जेड प्लेन पे। उसका रेडियस क्या है? थ्री। सेंटर क्या है? ज़ीरो ज़ीरो। ऐसा सर्कल जिसका सेंटर क्या है? ज़ीरो ज़ीरो और उसका रेडियस क्या है? थ्री। और किस प्लेन पे लाई करता है? एक्स जेड प्लेन पे। नेक्स्ट हमारे पास है question number twelve, X square plus Y minus one का square plus Z square is equal to four. Y की वैल्यू क्या है हमारे पास? ज़ीरो। यहाँ वाई की वैल्यू ज़ीरो पुट करेंगे अगर आप, हमारे पास है X square plus Y minus one का square plus Z square is equal to four. देखिए वाई की वैल्यू क्या है? ज़ीरो। यहाँ ज़ीरो पुट कर दें, X square plus minus one का square plus Z square is equal to four, one को तो माइनस कर दें, X square plus Z square is equal to three, which is equation of circle lies in X Z plane. Next हमारे पास है नेक्स्ट हमारे पास है स्टैंडर्ड इक्वेशन ऑफ इस नेक्स्ट हमारे पास है Distance between Two points. देखिए हमारे पास ये पॉइंट P है, X one Y one Z one, दूसरा हमारे पास पॉइंट Q है X two Y two Z three. इन दो पॉइंट का दरमियानी फासला फाइंड करेंगे जिसको हम डिनोट करेंगे P Q. P Q magnitude. Magnitude इसलिए लिखते हैं कि आपको पता है कि डिस्टेंस हमेशा क्या होता है? पॉजिटिव। दो पॉइंट्स का दरमियानी डिस्टेंस कैसे फाइंड करते हैं? एक्स कोऑर्डिनेट का एक्स कोऑर्डिनेट से डिफरेंस, यानी X minus X one minus X two उसका स्क्वायर प्लस वाई कोऑर्डिनेट्स में से वाई कोऑर्डिनेट से वाई कोऑर्डिनेट को माइनस करें, Y one minus Y two का स्क्वायर प्लस जेड कोऑर्डिनेट में से जेड कोऑर्डिनेट को माइनस करें, Z one minus Z two whole square. ये हमारे पास है Distance between Two points. हम डिस्कस कर रहे हैं थॉमस फिनी की Book को। एक्सरसाइज हमारे पास 12.1 है। क्वेश्चन नंबर हमारे जो हम डिस्कस करेंगे 41 से 46। Find distance between two points. हमने दो पॉइंट्स का दरमियानी फासला फाइंड करना है। पॉइंट्स आपके पास लिखे हैं, देखें ये एक्स वन है, ये वाई वन है और ये जेड वन। ये X one X two coordinate, ये वाई टू कोऑर्डिनेट और ये जेड टू। तो मैंने क्या बताया था कैसे फाइंड करते हैं? एक्स वन में से एक्स वन को माइनस करें, वन माइनस फोर का स्क्वायर, वाई कोऑर्डिनेट में से वाई को माइनस करें, जब माइनस करें माइनस माइनस क्या हो जाएगा? प्लस का स्क्वायर, और जेड कोऑर्डिनेट में से जेड को माइनस करें, फाइव माइनस सेवन का स्क्वायर।
One minus three, one minus four three, three का square nine, four plus two six, six का square thirty six, five minus two का स्क्वायर फोर, इनको प्लस करेंगे तो क्या आएगा फोर्टी नाइन, उसका स्क्वायर रूट क्या आ गया सेवन। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स है, पी वन हमें गिवन है five three minus two point, P two given है ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो। फाइंड करें डिस्टेंस, एक्स कोऑर्डिनेट एक्स में से माइनस करें फाइव माइनस जीरो का स्क्वायर प्लस वाई कोऑर्डिनेट में से वाई को माइनस करें थ्री माइनस जीरो का स्क्वायर और जेड कोऑर्डिनेट में से जेड को माइनस करें ट्वेंटी फाइव स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर नाइन, टू का स्क्वायर फोर, प्लस किया तो क्या आ गया स्क्वायर रूट थर्टी थ्री। नेक्स्ट हमारे पास है standard equation of a sphere. देखिए स्टैंडर्ड इक्वेशन ऑफ स्फीयर क्या होती है, एक्स माइनस ए का स्क्वायर प्लस वाई माइनस बी का स्क्वायर प्लस जेड माइनस सी का square is equal to A square. जो equation of equation of sphere होती है वो हमेशा थ्री डिमेंशन में होती है, यानी X Y Z belong to R square. ये मैंने लिखी है इक्वेशन ऑफ स्फीयर। देखें यहाँ सेंटर इसका क्या है, इसका सेंटर है ए बी सी और इसका जो रेडियस है वो क्या है ए। हम ऐसे भी लिख सकते हैं एक्स माइनस एक्स नाट का square plus y minus y naught का square plus z minus z naught का square is equal to A square. देखें यहाँ मैंने सेंटर ए बी सी लिए थे, यहाँ centre x naught y naught z naught, यानी इसका जो सेंटर है एक्स नाट वाई नाट और जेड नाट, जो इसका रेडियस है वो क्या है ए। हम डिस्कस कर रहे हैं थॉमस फिनी की Book को, हमारे पास उसकी एक्सरसाइज है 12.1, उसका क्वेश्चन नंबर 47 से 58 है, find centre and radius of a sphere. तो देखें हमें गिव इक्वेशन गिवन है एक्स, इक्वेशन गिवन है एक्स प्लस टू का स्क्वायर प्लस वाई का स्क्वायर जेड माइनस टू का स्क्वायर इज इक्वल टू एट। जिसको मैं लिख सकता हूँ, इसको लिखें एक्स माइनस माइनस टू का स्क्वायर, देखें नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव, इसको लिखें वाई माइनस ज़ीरो का स्क्वायर, ये आ गया z माइनस टू का स्क्वायर, एट को लिखें स्क्वायर रूट एट का स्क्वायर। तो आप देखें स्टैंडर्ड इक्वेशन ऑफ स्फीयर क्या है, एक्स माइनस एक्स नाट का square plus y minus y naught का square plus z minus z naught का square is equal to A square. Compare करें, देखें स्क्वायर स्क्वायर के एक्स एक्स के इक्वल नेगेटिव नेगेटिव के एक्स नाट की वैल्यू क्या है, एक्स नाट की वैल्यू माइनस टू, यहाँ देखें वाई नाट की वैल्यू क्या है ज़ीरो, यहाँ कंपेयर करें जेड नाट की वैल्यू क्या है माइनस टू और ए की वैल्यू क्या है स्क्वायर रूट एट। तो सेंटर कैसे लिखते हैं, X coordinate, Y coordinate, Z coordinate. तो देखें एक्स कोऑर्डिनेट क्या है, minus two, Y coordinate zero, Z coordinate again minus two, sorry positive two. और हमारे पास ये देखिए पॉजिटिव टू है जेड की वैल्यू भी। और हमारे पास जो रेडियस है, रेडियस हमारे पास क्या है, स्क्वायर रूट एट। नेक्स्ट इक्वेशन हमारे पास है x square plus y plus one by three का square plus z minus one by three का square is equal to sixteen over nine. देखिए इसको मैं लिख सकता हूँ एक्स माइनस ज़ीरो का स्केयर, इसको हम लिखेंगे वाई दरमियान में minus minus one by three whole square, इसको लिखें z minus one by three का स्केयर, इसको लिख सकते हैं फोर ओवर थ्री का स्केयर। जो हमारे पास स्टैंडर्ड इक्वेशन है स्फीयर की, एक्स माइनस एक्स नाट का square, y minus y naught का square plus z minus z naught का square is equal to a square. देखें एक्स नाट की वैल्यू ज़ीरो, वाई नाट की value minus one by three, z naught की वैल्यू, जेड नाट की वैल्यू वन बाई थ्री। तो हमारे पास सेंटर क्या आ गया, देखिए पहले एक्स की वैल्यू लिखते हैं, एक्स की वैल्यू क्या है ज़ीरो, फिर वाई की value minus one by three, फिर जेड की वैल्यू वन बाई थ्री। रेडियस इसका क्या है, देखिए इसको कंपेयर कर लें रेडियस से। देखिए स्केयर, स्केयर के ए की वैल्यू क्या है, रेडियस क्या है फोर बाई थ्री, इसका रेडियस हमारे पास क्या आ गया फोर बाई थ्री। नेक्स्ट हमारे पास है, अब देखें find, find equation of a sphere. देखें स्फीयर की कैसे, स्फीयर की आपको इक्वेशन फाइंड करने के लिए गौर करें, स्फीयर की इक्वेशन ऑफ स्फीयर फाइंड करने के लिए आपको सेंटर की ज़रूरत होती है, सेंटर और रेडियस। अगर आप गौर करें हमारे पास सेंटर भी गिवन है और रेडियस भी गिवन है। क्या फार्मूला होता है standard equation of circle, standard equation of sphere का, एक्स माइनस एक्स नाट का square plus y minus y naught का square plus z minus z naught का square is equal to a square. Standard, standard equation of sphere. अगर आप गौर करें तो हमारे पास एक्स नाट की वैल्यू क्या है माइनस वन, और ये वाई नाट की वैल्यू क्या है one by two, z naught की वैल्यू क्या है minus two by three. Radius को हम किससे डिनोट करते हैं ए से, फोर बाई नाइन। वैल्यू उठा के फार्मूले में पुट कर दें, एक्स नाट की value minus one minus minus plus one का स्क्वायर, वाई नाट की value one by two, z naught की value minus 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 plus two by three. Radius हमारे पास क्या है फोर ओवर नाइन। उठा के वैल्यू पुट कर दें, एक्स माइनस एक्स नाट की value minus one minus minus plus one का square plus y minus y naught की वैल्यू क्या आ गई वन बाई टू का square plus z minus z naught की value minus minus plus two by three का square is equal to radius हमारे पास क्या है फोर ओवर नाइन का square, which is equation of sphere.
नेक्स्ट हमारे पास है find the centre and radius. देखें ये हमारे पास जनरल इक्वेशन ऑफ स्फीयर नहीं है, general equation of sphere note कर लें, जनरल इक्वेशन ऑफ स्फीयर उसी वक्त होती है जब x square y square z square का मल्टीपल क्या हो, वन वन हो। इसको जर्नल, इस इक्वेशन को ये not not a general equation of sphere, ये जनरल इक्वेशन स्फीयर उसी वक्त बनेगी जब एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर का मल्टीपल क्या हो, वन। इस इक्वेशन को आप थ्री से डिवाइड कर दें। देखिए वन आ गया, इसको थ्री पे डिवाइड करें वन, इसको थ्री पे डिवाइड करें वन, इसको थ्री पे डिवाइड करें टू बाई थ्री, इसको थ्री पे डिवाइड करें टू बाई थ्री, थ्री पे डिवाइड किया तो क्या आ गया थ्री। आप इसको स्क्वायर करने के लिए वाई वाली वाई स्क्वायर मिलाएं और जेड वाली को जेड के साथ मिलाएं, फिर आप इनका स्क्वायर कंप्लीट कर लें, इसका भी स्क्वायर कंप्लीट कर लें, तो क्या आएगा, इसको एक्स में जीरो लिख दिया, इसको मैंने लिख दिया y plus one by three का स्क्वायर, इसको मैंने लिख दिया z minus one by three का square is equal to twenty nine over nine, जिसको मैं लिख सकता हूँ square root twenty nine over three. देखें ये एक्स नाट की वैल्यू है ज़ीरो, वाई नाट की वैल्यू क्या है माइनस वन बाई थ्री, क्योंकि फार्मूले में दरमियान में माइनस होता है, और जेड नाट की वैल्यू क्या है वन बाई थ्री। तो सेंटर हमारे पास क्या आ गया zero minus one by three plus one by three, और रेडियस हमारे पास क्या आ गया, रेडियस हमारे पास आर आ गया square root twenty nine over three. ये हमारे पास जनरल इक्वेशन ऑफ स्फीयर का लेक्चर था।